Ram Ram, जय हिंद। तो कई लोगों की ये शिकायत रहती है कि भैया हमारा वजन तो कम हो रहा है, लेकिन जो कमर है या कहें पेट से उसकी चर्बी कम नहीं हो रही, जो हमारी तोंद है वो कम नहीं हो रही है। तो पांच क्या वजह है जिसकी वजह से आपकी तोंद कम नहीं होती, उसके ऊपर बात करेंगे और आपको लास्ट में सोल्यूशन भी देंगे। सबसे पहला रीज़न क्या होता है कि आपने सिर्फ दौड़ दौड़ के अपनी जो वजन है उसको कम किया, जिससे कि आपका ओवरऑल वजन कम हुआ है, ना कि फैट। और वजन कम होने का मतलब ये है कि आपने मसल को लॉस किया है। मसल मतलब पूरी बॉडी में जो भी आपकी शोल्डर और हाथों में, चेस्ट में जो भी मसल है उसको आपने लूज़ किया है। साथ ही साथ जब आप सिर्फ दौड़ के वजन कम कर रहे हो तो आपका वाटर लॉस हुआ है, ना कि आपका फैट कम हुआ है। तो पहला रीज़न यही है कि आपने सिर्फ भाग भाग के वजन कम किया है, जिससे आपका सिर्फ वाटर वेट और आपका मसल लूज हुआ है, ना कि आपका फैट। पहला रीज़न ये हो गया। तो इसका सोल्यूशन ये होगा कि आप रनिंग तो करो वो ठीक है, लेकिन उसके साथ साथ स्ट्रेंथ Training भी ऐड करो। स्ट्रेंथ Training चाहे आप घर पे करो या फिर आप जिम में जाके करो। अगली बात यहाँ पे यह है कि जेनेटिक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है आपका जो पेट का या पूरी फिजिक का स्ट्रक्चर मेंटेन करने में। जेनेटिक का मतलब ये होता है कि अगर आपकी फैमिली में लोग, मतलब जितने भी लोग रहे हैं उनके पेट बढ़े हुए थे, पेट निकले हुए थे, तो बहुत ज़्यादा आप भी उस लीन फिजिक में नहीं आ पाओगे। अगर आपको उस फिजिक में आना है तो एक्स्ट्रा आपको अलग से कुछ डोज लेने पड़ेंगे इंजेक्शन के थ्रू। तो आपको क्या करना है, आपको बस एक healthy diet, healthy workout maintain रखना है, जिससे कि आपका पेट कम तो होगा, लेकिन आपका अगर जेनेटिक उस तरीके का नहीं है कि आप बिल्कुल लीन दिखो तो आपको बहुत मुश्किल होगी लीन होने में। तो जेनेटिक दूसरा सबसे बड़ा रोल प्ले करता है आपका पेट की चर्बी या कहें तोंद को कम करने में। तीसरा होता है विसरल फैट। विसरल फैट का मतलब ये होता है कि जो हमारे सबसे अंदर फैट होता है, जो हमारी स्किन के जस्ट नीचे होता है, उसको कहते हैं सबक्यूटेनियस फैट, जो कि हमें विजिबल होता है। मतलब कि हमारी स्किन जब वो आप देखते हो ना वेन्स निकल आई हैं, तो वो फैट परसेंटेज जब सबक्यूटेनियस जो फैट होता है वो कम होता है तब आपकी वेन्स दिखती हैं। लेकिन जो विसरल फैट होता है वो आपके जितने भी ऑर्गन्स होते हैं, किडनी, लीवर, जितने भी आपके ऑर्गन्स हैं उनके आसपास होता है, हार्ट के आसपास होता है। इसीलिए कहा जाता है सबसे पहले उस फैट को कम किया जाता है जो कि विजिबल नहीं होता है। तो तीसरी कंडीशन ये भी हो सकती है कि आपका विसरल फैट कम हुआ हो, जो कि बहुत जल्दी आपको देखने को नहीं मिलेगा, आपकी बॉडी पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट सामने से देखने को आपको नहीं मिलेगा। तो इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा। पहले विसरल फैट, क्योंकि सबसे ज़्यादा ऑर्गन्स हमारे पेट में ही है, इसी एरिया में है, तो इस वजह से फैट परसेंटेज भी यहाँ पे ज़्यादा होता है। तो थोड़ा सा पेशेंस रखो, जो काम कर रहे हो आप करते रहो, धीरे धीरे आपका पेट भी कम होगा। चौथी बात अगर हम यहाँ पे करें तो चौथी बात आती है कि कई बार हमें ये लगता है कि हमारा पेट बढ़ा हुआ है, जबकि वो होता क्या है, ब्लोटिंग, इनडाइजेशन या कहें आपकी गट हेल्थ इंप्रूव नहीं है। आपको जब भी ब्लोटिंग होगी तो पेट आपको देखेगा, आप फूला हुआ पेट है आपका, ठीक है, तो उसको हम क्या समझ लेते हैं, मोटापा है, जबकि वो मोटापा नहीं होता है, वो होती है सिर्फ ब्लोटिंग। तो इसके लिए आपको अपना डाइजेशन ठीक करना पड़ेगा, जिसके ऊपर ऑलरेडी हम वीडियो कर चुके हैं, वहां से आप हेल्प ले सकते हो।
आखिरी बात हमारे यार यहाँ पे ये आएगी कि आप सबसे ज़्यादा फोकस करो स्ट्रेंथ Training पे, सबसे ज़्यादा फोकस करो मसल मास गेन करने में। और आजकल सबसे ज़्यादा फोकस किस पे हो रहा है? क्रैश डाइट में, कि आप हफ्ते दिन में सिर्फ 500 कैलोरी खा लो, 1000 कैलोरी खा लो, इससे सिर्फ आपका वजन गिर रहा है, आपका फैट कम नहीं हो रहा है। फैट तो उतना ही है, आपका सिर्फ वजन कम हो रहा है। तो इन सब बातों को छोड़ो, सबसे ज़्यादा आपको काम करना है अपनी मसल्स को ग्रो करने में, और उसके लिए आपको अपनी कैलोरीज को बिल्कुल कम नहीं करना है। 200, 300 या 250 कैलोरीज तक ही कम करनी है मेंटेनेंस कैलोरी से, इससे ज़्यादा कम करने की ज़रूरत नहीं है आपको अगर आप अपनी तोंद को कम करना चाहते हो। तो ये 5 साइंटिफिक तरीके हैं जिनसे आप अपनी बढ़ी हुई तोंद कम कर सकते हो, वरना यूट्यूब पे तो हज़ारों वीडियोस आपको मिल जाएंगी जो कि आपकी सिर्फ 5 एक्सरसाइज में आपकी तोंद कम करा देंगी, लेकिन वो सिर्फ बकवास है, वो सिर्फ मिथ है, उससे कुछ भी नहीं होगा आपका भला। खैर, अगर आप पर्सनल Training के थ्रू ये चीज़ें लेना चाहते हो, प्लान लेना चाहते हो, तो आप हमसे कंसल्ट डायरेक्ट कर सकते हो। आप हमारे ईमेल एड्रेस पे मेल करके भी सारी जानकारी ले सकते हो, या फिर आप Instagram के थ्रू, या फिर डायरेक्ट आप व्हाट्सएप पे कांटेक्ट करके भी डिटेल ले सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आपके मोटापे को कम करने के लिए कुछ और इन्फॉर्मेशन आपके लिए लेके आएंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।